Hello dear FMG, once again welcome you all. Guys, थोड़ा सा like now it's roller coaster time है कि अब सबको पता है सिर्फ पाँच दिन बचे हैं। तो गाइस आज का जो वीडियो है वो stress management से रिलेटेड है। लाइक like, होता क्या है लास्ट टाइम पे, और बहुत सारे लोग जैसा आपने ग्रुप पे भी देख रहा होगा या पर्सनल भी मैसेजेस करते हैं कि सर बहुत ज़्यादा टेंशन हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि कुछ पढ़ा ही नहीं। तो गाइस सबसे पहले अगेन फुल वीडियो देखो, और गाइस फिर से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का चैनल वो कर दो, क्योंकि अब लास्ट चार पाँच दिन I will be like one और four one और two minute I will be live, I will be coming with a videos. So आप लोग अब इस टाइम पे आके अपना stress की वजह से रिजल्ट आप लोग का डिफेक्ट ना हो, इसलिए मैं इतना लाइक इस इस टॉपिक को लेके सीरियस हूँ। सो गाइस स्टार्ट करते वीडियो। जैसे कि मैं बताया इस टाइम पे ये होना बहुत ही लाइक नेसेसिटी है कि ऐसा लगता है कि, और बहुत लोग यही मैसेज भी कर रहे हो कि सर क्या करूँ मैं अब, ऐसा लग रहा है कि मेरे से कुछ नहीं होने वाला, याद नहीं है कुछ, ऐसा लग रहा है मैंने सब्जेक्ट छोड़ रखे हैं, ऐसा लग रहा है पता नहीं क्वेश्चन कितने टफ आएंगे, क्या होगा। गाइज सबसे बड़ी चीज़, सबसे जो इम्पोर्टेंट है, अब इस टाइम पे आप टेंशन लेके कुछ नहीं कर सकते हो। और ट्रस्ट मी, अगर ये सब जितने भी मैंने बताया, फिर से मैं बता रहा हूँ, जो क्वेश्चंस आप लोग के हैं कि सर होप ये सब आप लोग के साथ हो रहा होगा कि सर stress हो रहा है कि पता नहीं रिजल्ट क्या होगा, दूसरी चीज़ की पेपर पता नहीं कैसा आएगा, फिर बोलते हो कि सर कुछ याद नहीं आ रहा है, मैंने जितना रिवीजन, पाँच रिवीजन, छः रिवीजन, कुछ लोगों ने आठ आठ रिवीजन कर रखे हैं, कुछ लोगों ने दो रिवीजन किए, it's up like their capacity of mind, but sir बोल रहे कुछ याद नहीं रह रहा। तो अगर जिसको भी ये फीलिंग आ रही है, समझ लो you all are on right path. पता है सब चिंता किसको नहीं आती, सब टेंशन किसको नहीं आता, जो ज़्यादा पढ़ लेता है नहीं उसको टेंशन नहीं आता, ये सब टेंशन किसको नहीं आता जो पूरे पाँच छः महीने रिलैक्स रहो, यार देख लेंगे exam पे टाइम कर, exam के टाइम पे कर लेंगे, और उसको exam के टाइम पे कुछ भी नहीं होता तो उसको टेंशन ही नहीं, क्योंकि ना कुछ पढ़ा है ना कुछ याद है ना कुछ भूलेगा। But guys you all are work very hard. मैंने आप लोग से मैं जुड़ा हुआ हूँ लास्ट सिक्स मंथ से, really you have given everything, you have sacrifice many thing. So guys ये लास्ट दिन पे अगर आप लोग को ऐसा फील आ रहा है कि नहीं मैंने याद ही नहीं मेरे को कुछ, मेरे से होने का नहीं, तो गाइस तुम बहुत सही रास्ते पे हो। ये फीलिंग मुझे भी आई थी, ये फीलिंग और भी जो सक्सेसर है जो पास हो चुके हैं उससे आप पूछोगे, they all will tell yes this feeling is necessity आता है। तो गाइस इसके लिए चिंता मतलब अब है कि इसका सर बोलो सर इसका सॉल्यूशन क्या है। सॉल्यूशन ये है, बिल्कुल यहाँ से रिलैक्स रहो। सबसे पहली चीज़ देखो, सबसे पहली चीज़ आप रिजल्ट के बारे में आपने नहीं सोचना है। जो रिजल्ट होना है आपका हो जाएगा। जो आप पढ़े हो वहाँ पे लिख के आओगे, अगर पूछेगा क्वेश्चन, इमेज आपके सामने रहेंगे, क्वेश्चन आपके सामने रहेंगे, आप पढ़े हुए हो तो लगा के आओगे। भले ही अभी वो चीज़ याद नहीं आ रहा आपको, बट वहाँ पे exam में आपको हंड्रेड परसेंट याद आएगा। सो गाइस, इसके लिए बेफिक्र रहो कि कुछ याद नहीं है, वहाँ पे याद आ जाती है। तो जब याद आ जाएगी तो आप उसके लिए सोचना क्यों, टेंशन क्यों लेना कि हमारा रिजल्ट क्या होगा। अब रही अगर रिजल्ट के बारे में आज, आज से आप सोचोगे, डेफिनेटली आपका रिजल्ट ख़राब होगा। रिजल्ट आपको आना एक महीने बाद, जो चीज़ एक महीने बाद होना उसके लिए आज क्यों सोचना। आज क्या सोचना है कि हमने छः महीना पढ़ा क्या, हमने साल भर पढ़ा क्या, उसको जाके वोमिट करना है वहाँ पे। You have to just vomit everything whatever you have studied for last six और one year, six month और one year. So guys, this is very important. Stress नहीं लेना है। हो सके तो आप थोड़ा थोड़ा अपने फ्रेंड लाइक फैमिली से बात करना स्टार्ट करो। They also try to reduce your stress और anxiety. सो वो करो। आप जो भी, जो लोग धार्मिक है, और सभी लोग धार्मिक होते हैं इंडिया में तो, and it's good to be like किसी का पूजा करना, किसी का मानना, कोई नमाज पढ़ते हैं, कोई चर्च जाते हैं। So do all things whatever you like, because that will help. It's a kind of meditation, like in every religion their worship is a type of meditation. So meditation definitely help you for overcome this stress. वो करो, ये करो, उसके बाद किसी को भी टेंशन होगा इस, मैं यहाँ पे बहुत ही ये चीज़ ध्यान, specially this one is for June July exam, going exam student के लिए है। मैं नंबर यहाँ पे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, but only for July student. आप किसी टाइम भी कॉल करो, ट्वेंटी फोर आवर आप कॉल करो। हाँ, मैं रिसीव नहीं करूँ तो call back, I will do call back, specially इसलिए कि आपको अगर stress हो रहा है तो उसके लिए मेरा नंबर रहेगा। आप लोग, क्योंकि देखो मैं ये चार पाँच दिन अपने को सेक्रीफाइस करके आपको कॉल रिसीव कर लूँगा। आपको जहाँ तक होगा I will try to reduce your stress और anxiety. मैं सेक्रीफाइस करने को तैयार हूँ, but only when you feel like that you can call me, direct call me, no Telegram, कुछ नहीं, direct I am providing you my personal number, you can call, but only for July student, not coming December. For them I will give a separate time. So guys, किसी टाइम भी कॉल करो, मेरा नंबर ऑन रहेगा। और किसी भी तरह का टेंशन रिलेटेड स्टडी, रिलेटेड कुछ भी, कि सर stress हो रहा है, कुछ याद नहीं आ रहा, ये सब के लिए मैं अवेलेबल हूँ।